राधे राधे दोस्तों, आज मैं शेयर करने वाली हूँ कान्हा जी का जन्मदिन हमने घर पर कैसे मनाया। इस बार मेरे बेटे ने कान्हा जी के लिए छप्पन भोग बनाने के लिए मुझे कहा था, लेकिन अकेले छप्पन भोग बनाना मुझे डर सा लग रहा था। लेकिन अगर कान्हा जी की इच्छा हो तो सब कुछ हो जाता है। वो छप्पन आइटम आसानी से बन गए। उनमें से चालीस प्रकार के भोग मैंने घर पर बनाया था। नौ तरह के फल, सत्रह तरह के मिठाई और छः तरह के ड्राई फ्रूट्स मैंने बाहर से मंगाए थे। इस तरह से पूरा करीबन सत्तर आइटम बन गए थे। हस्बैंड ने मुझे बोला, पहले आप एक लिस्ट बना लो, आपको कौन कौन से आइटम बनानी है और बाहर से क्या क्या सामान लाना है। मैंने उसी तरह से किया और इस तरह से आपका काम आसान हो जाता है। लेकिन सच बात बताऊं, जब सारे प्रसाद बन गए, मैंने देखा मेरा जो लिस्ट था उनमें से कुछ आइटम बने ही नहीं थे और उसके बदले और कुछ आइटम्स बन गए थे। ये सब उनकी इच्छा है। जन्माष्टमी के एक दिन पहले ही मैंने कुछ दस बारह आइटम जो सूखे प्रसाद होते हैं उसे बना लिया, जिसमें धनिया पंजीरी, तिल बर्फ़ी, नमक पारे, शक्कर पारे, खजूर ड्राई फ्रूट्स लड्डू, बेसन के सेव, मूंगफली का लड्डू हुआ, चिवड़ा, खजूर chocolate, dry fruits chocolate, cake, salty मखाना, इस तरह से बना लिया था। डेकोरेशन का पूरा काम हस्बैंड ने किया था, बहुत अच्छी तरह से उन्होंने डेकोरेट किया था। अब आ गया वो दिन जिसको सबका इंतज़ार था। घर के मंदिर में पूजा करने के बाद हमने कान्हा जी को गंगा जल, दूध, दही और शहद से स्नान कराया। स्नान कराए वो वस्त्र ओढ़ाए वो भोग लगाए वो लागत प्यारो, कब ते निहारत आपके और, कब ते निहारत आपके और, के आप भी हमारे और निहारो। राधे कृष्ण हमारे धाम को जानी वृंदावन धाम पधारो। राधे कृष्ण हमारे धाम को जानी वृंदावन धाम पधारो। अब हमने कान्हा जी का अच्छे से श्रृंगार किया और जहाँ पर हमने सजावट किया था वहाँ पर सिंहासन पर उनको विराजमान कराया। अखंड दीप जलाया और फल, मिठाई और दूध का भोग लगाया। उसके बाद हम सब ने मिलकर उनकी आरती की। इस तरह सुबह का पूजा संपन्न हुआ। उसके बाद मैं भोग बनाने में लग गई। दोपहर में मैंने खिचड़ी और रायता का भोग लगाया और उनको थोड़ी देर के लिए सुला दिया था। शाम को हमने उनको फिर से नया वस्त्र पहनाया और अच्छे से उनका श्रृंगार कराया और उनको झूले पर बिठाया। हमारा भोग तैयार हो चुका था। हमने सारे भगवान के आगे सजा दिया था और सब में तुलसी दल डाल दिया था। फिर हम सब ने मिलकर उनको धूप और दीप दिखाया।
उनको भोग अर्पण किया और सबने मिलकर उनकी आरती की और उनको झूला झुलाया। इस तरह से हमारी शाम की पूजा संपन्न हुई। उसके बाद हमने कान्हा जी को सिंहासन पर बिठाकर उनके ऊपर एक पतला कपड़ा ढक दिया और हम मंदिर को दर्शन के लिए गए। मंदिर में भी हमने कान्हा जी को झूला झुलाया और वहाँ पर बच्चों ने बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोग्राम किया था, उसको भी हमने कुछ देर देखा और करीबन साढ़े ग्यारह बजे हम घर को वापस आ गए थे। बारह बज चुके थे। अब हमने कान्हा जी को उठाकर उनको हल्का स्नान कराया, उनको नए पोशाक पहनाए और फिर उनको झूले में बिठाया और उनको दूध का भोग लगाया। सबने मिलकर आरती किया और फिर हमने कान्हा जी को सुला दिया। इस तरह से हमारा जन्माष्टमी का व्रत कान्हा जी की कृपा से बहुत ही अच्छे से संपन्न हुआ।
कुछ तो है सावरे, कुछ तो है सावरे तेरी यारी में, कुछ तो है सरकार तेरी सरकारी में, कुछ तो है सरकार तेरी सरकारी में।